ये नोट्स आपके पास रहेंगे, पीपीटी आपको दिख रही है क्लास के साथ, इन नोट्स को कवर कर सकते हैं अपने पास। यस, नमस्कार बच्चों, माई सेल्फ सुमित, आपका प्यारा Chemistry फैकल्टी। सो दोस्तों, आज हम बात करें class 12 के अंदर सॉल्यूशंस एंड कॉलिगेटिव के वन शॉट वीडियो के बारे में। ये वीडियो स्पेसिफिकली उन बच्चों के लिए जो बोर्ड्स और CUET को टारगेट करके चल रहे हैं। आइए ध्यान दीजिएगा।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
सबसे पहले वेटेज की बात करें तो बोर्ड्स में इस चैप्टर से बच्चों आएगा 2 से 3 सवाल, बस 2 से 3 सवाल। अरे बहुत है भाई, 2 से 3 सवाल, मार्क्स तो देख ले पहले, 6 से 7 मार्क्स। 70 मार्क्स में अगर आपको एक चैप्टर एक घंटे में 7 मार्क्स देके जाएगा तो नुकसान क्या है, फायदे की बात है ना भाई। साथ में मुफ्त में आपको मिलेगा CUET, 2 से 3 सवाल, वही घिसे पिटे NCERT के सवाल आते हैं, कुछ खास नहीं, एमसीक्यू बेस्ड। और इन दोनों को मैंने ध्यान में रखते हुए कुछ क्वेश्चंस रखे हुए हैं टॉपिक के एंड में। इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, ब्रीफ एक बार मैं आपको कर देता हूं कि ये टॉपिक हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपके पास आप देख रहे हो बच्चों, दैट इज वेपर प्रेशर। तो पहले हम इसकी बात करेंगे, कंसेप्ट क्या है समझेंगे और इसका एप्लीकेशन देखेंगे कि इसका एप्लीकेशन क्या है टुवर्ड्स बॉइलिंग पॉइंट। सेकंड रहेगा आपका बेटा gas in liquid solution, then liquid in liquid solutions, Raoult's law, third is colligative properties, then we have questions. इस चैप्टर को मोटा मोटा मैंने 3 पार्ट में डिवाइड किया है। The first part is gas in liquid, second part is liquid in liquid, third part is solid in liquid solution, that is colligative properties. और हमें इस चैप्टर को इसी सीक्वेंस में स्टडी करना होता है। और लास्ट में आपके कुछ क्वेश्चन CUET के रहेंगे और कुछ क्वेश्चन Board Exams के रहेंगे। इसके बाद यहाँ जो दुख दर्द आपके हैं सारे खत्म हो जाएंगे। घंटे भर की वीडियो रहेगी, इसमें आपका सारा पैकेज मैं कवर कर दूंगा भाई क्या कहां से आ सकता है अपने पास। अब साथ में अगर आप तमाशा करते हो नोट्स बनाने का तो कोई मतलब नहीं है, फिर फायदा क्या फिर घंटे भर की वीडियो है, नोट्स बनाने में टाइम खराब नहीं करना। नोट्स नीचे ऑलरेडी गिवन है, वहां जाइए डाउनलोड कर लीजिए और चाहो तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये नोट्स आपके पास रहेंगे और ये जो <clears throat> पीपीटी आपको दिख रही है क्लास के साथ, इसको कवर करके क्लास के साथ ही आप इन नोट्स को कवर कर सकते हैं अपने पास, ठीक है। तो अलग से कुछ नहीं करना है, क्लास सुननी है, क्वेश्चन जो कराऊं उसको अटेम्प्ट करना है, दैट्स इट, ठीक है। शुरू करते हैं भाई। हाँ तो यहाँ देखिए फर्स्ट टॉपिक अपने पास कौन सा है, वेपर प्रेशर है, इसकी बात करते हैं भाई। व्हाट इज वेपर प्रेशर अपने पास? सिंपल सी बात है, मान लीजिए एक बीकर आपके पास, ठीक है, बीकर है तो आपने उसमें भर दिया लिक्विड को, मान लीजिए आपने इसके अंदर लिक्विड वाटर भर दिया, क्या भर दिया आपने, मान लीजिए इसके अंदर आपने लिक्विड वाटर फिल कर दिया, ठीक है, और ऊपर आपने कवर कर दिया, मान लो आपने प्लेट लगा दी ताकि वो वेपर्स ऊपर ना जा सके, और एक क्लोज्ड बीकर आपने इसको बना दिया, ऐसे कोई प्लेट को डंडा लगा दीजिए ऊपर, ऐसे ग्लास के ऊपर। क्या होगा समय समय पे, क्या होगा बेसिकली कुछ समय के बाद ये लिक्विड मॉलिक्यूल्स इस लिक्विड के को छोड़ के एस्केप करना स्टार्ट करेंगे और आपको ये जो वैक्यूम वाला स्पेस था यहाँ पे वाटर के वेपर्स नजर आने स्टार्ट हो जाएंगे। बंद कर रखा आपने ऊपर से, बाहर तो जाएंगे नहीं, तो क्या होगा बेसिकली इवेपोरेशन स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा, और फिर उस कुछ समय के बाद क्या रहेगा, आफ्टर इवेपोरेशन जब यहां मॉलिक्यूल्स वाटर वेपर ज्यादा हो जाएंगे तो वो क्लब करेंगे, ज्वाइन करेंगे and they will start to condense back, वापस से कंडेंसेशन स्टार्ट हो जाएगा। दो तमाशा हो रहा है, इवेपोरेशन का भी कंडेंसेशन का भी। जब इन दोनों तमाशों का रेट बराबर हो जाएगा ना, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम कंडीशन। उस कंडीशन पे जो प्रेशर आपने मेजर कर लिया वो वाटर का, लिक्विड वाटर का वेपर प्रेशर घोषित कर दिया जाएगा। अच्छा, यानी कि एट रेट ऑफ इवेपोरेशन बराबर रेट ऑफ कंडेंसेशन पे जो प्रेशर निकालेंगे गिवन सब्सटेंस का, वो सब्सटेंस का वेपर प्रेशर आ जाएगा। समझ गए? यस और नो? तो कंडीशन क्या है? Rate of evaporation must be equal to rate of condensation, उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम कंडीशन। कंडीशन क्या बेटा जी? Rate of evaporation, rate of evaporation is equal to rate of condensation, is equal to rate of condensation. अच्छा, यानी कि जिस मोमेंट पे ये चीज बराबर हो जाएगी उस मोमेंट पे जो प्रेशर आएगा that will be vapour pressure. बहुत अच्छी बात है, डेफिनेशन आपके सामने बिल्कुल अच्छी बात है। पर सर exam में क्वेश्चंस कैसे आएंगे ये बताइए पहले। क्वेश्चन सिंपल आते बेटा, कई बार डेफिनेशन पूछी गई है, कई बार एग्जांपल्स पूछे जाते हैं कि वाटर है और अल्कोहल है अपने पास, किसका वेपर प्रेशर ज्यादा है, किसका बॉइलिंग पॉइंट कम या ज्यादा है। तो डेफिनेशन क्लियर है यहां तक। अब देखिए ध्यान से, आप कैसे कंपेयर करेंगे भाई, यहां देख, यहां देख, <clears throat> मान लीजिए तेरे पास है टेम्परेचर T1, temperature T2, और T1 temperature में मान लेते हैं प्रेशर जो आ रहा था P1 वो आ रहा था 20 mmHg, 20 mmHg। T2 पे मान लीजिए प्रेशर जो आ रहा है उसी गिवन सेम सब्सटेंस का वो आ रहा है 40 mmHg, यानी कि प्रेशर इंक्रीज कर गया तो क्या टेम्परेचर बढ़ा होगा? यस और नो? आंसर है जी हां, टेम्परेचर बढ़ाने पे ही प्रेशर बदल सकता है, वेपर प्रेशर बदल सकता है। वेपर प्रेशर डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। अगला क्वेश्चन, वेपर प्रेशर डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे। टेम्परेचर बदलोगे, इंक्रीज करोगे, वेपर प्रेशर इंक्रीज कर जाएगा। तो आंसर क्या रहेगा? जी हाँ, हमारा T2 is more than T1। Simple सी बात अगर पूछा जाए तो। तो पहला रिलेशन क्या अपने पास, vapour pressure is a function of temperature only, only on temperature. बढ़ाओगे वीपी इंक्रीज कर जाएगा। आगे लिखाऊंगा मैं इस बात, इन बातों को।
दूसरा सवाल आएगा कि सर कैसे, कैसे मान लें आपकी बात को कि टेम्परेचर बढ़ाया तो प्रेशर की मात्रा ज्यादा हो जाएगी। तो मुझे बताओ सिंपल सी, अगर तुम इसको गर्म कर दोगे, यहाँ देखो भाई, तुम इसको हीट कर दोगे, मान लीजिए इस बीकर को आप हीट कर दोगे तो क्या होगा सर, लिक्विड मॉलिक्यूल्स में तहलका मच जाएगा भाई, उनकी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी एकदम से इंक्रीज कर जाएगी, तो क्या होगा, उनकी एस्केपिंग पावर काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। बिकॉज लिक्विड मॉलिक्यूल्स के बीच में, वाटर के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग काम कर रही है। एच बॉन्डिंग को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग, उतना मत सोचो यार, बॉन्डिंग काम कर रही है, यस और नो, ठीक है। तो बॉन्डिंग क्या होगी बेसिकली, अगर गर्म करोगे तो बीच में जो बॉन्ड है, जो फोर्स है, वो क्या होगी, कमजोर हो जाएगी सर। तो दो लिक्विड मॉलिक्यूल्स पहले बंधे हुए थे आसपास, थोड़ी गर्मी लगी, दूर दूर हो गए, एस्केप करके। अच्छा, तो टेम्परेचर बढ़ाने पे वेपर प्रेशर आपका इंक्रीज कर जाएगा बिकॉज आपके मॉलिक्यूल्स की एस्केपिंग पावर बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। अब सवाल उठता है कि भाई ठीक है सर, ये बात तो अच्छी है, लेकिन हम कंपेयर कैसे करेंगे सर? ये तो आपने बताया फीचर कि किस पे डिपेंड करता है, that is it is dependent only on temperature, ठीक है सर। तो पहला पॉइंट क्या हो गया, पहला पॉइंट है टेम्परेचर पे कैसे डिपेंड करता है अपने पास। तो vapour pressure is directly proportional to temperature, ये आपने देख लिया। और ये सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है टेम्परेचर पे। गैस का अमाउंट बढ़ा, गैस के मॉलिक्यूल्स बढ़ा देंगे सर, या ज्यादा बड़ा बर्तन ले लेंगे सर, सरफेस एरिया बढ़ा देंगे, कुछ फर्क नहीं पड़ता। थोड़ा सा पानी हो या बहुत ज्यादा पानी हो, प्रेशर सेम आएगा। यानी कि अमाउंट, शेप ऑफ वेसल, इन सब बातों पे डिपेंड नहीं करता वेपर प्रेशर की मात्रा, ये सिर्फ डिपेंड करती है टेम्परेचर पे। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या आ जाएगा अपने पास, इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस। अब मुझे बताओ, दो लिक्विड आपके पास, एक अल्कोहल है एक वाटर है, तो मुझे बताओ किसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। ये exam का सवाल आपके पास बनता है कि भाई कंपेयर कीजिए अल्कोहल को, मान लीजिए मैं ले लेता हूं इथेनॉल, लिक्विड ए है इथेनॉल, और मान लीजिए हम कंपेयर करें इस इथेनॉल को अल्कोहल को पानी के साथ बेटा जी, तो मुझे बताइए भाई ए और बी में किसका वेपर प्रेशर ज्यादा है? तो सर डिपेंड करेगा किसके वेपर ज्यादा बनेंगे सर, वो किस पे डिपेंड करेगा, उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में कौन सी फोर्स काम कर रही है। अगर मॉलिक्यूल्स के बीच में कम फोर्स काम करेगी वो जल्दी एस्केप कर जाएंगे, प्रेशर ज्यादा बनेगा। अगर मॉलिक्यूल्स के बीच में स्ट्रॉन्ग फोर्स काम करेगी, नहीं बनेगा प्रेशर। अच्छा, तो क्या रहेगा मुझे बताओ, वाटर वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में और अल्कोहल अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स के बीच में कौन सी फोर्स काम करती है? सर दोनों में ही फोर्स काम करती है जिसका नाम होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एच बॉन्डिंग। नाम तो सुना होगा कम से कम, अंदर की बात ना पता हो चल जाए काम, बस नाम पता होना चाहिए, exam में लिख देना आप कि दोनों में एच बॉन्डिंग होती है। अगर दोनों में एच बॉन्डिंग है तो आंसर कैसे निकालेंगे सर, कमजोर या ताकतवर। वाटर, वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग काम करती है और अल्कोहल अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स के बीच में वीक।
कमजोर एच बॉन्डिंग काम करती है। तो मुझे बताओ वाटर वाटर के मॉलिक्यूल्स के बीच में स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग है तो क्या वो जल्दी से एस्केप कर पाएंगे? नहीं सर, टाइम लगेगा, गर्म भी करना पड़ेगा, ज्यादा वेपर बनाने हैं तो। और अल्कोहल में सर उनमें तो वैसे ही इच्छा कुछ खास नहीं है, कमजोर एच बॉन्डिंग है सर आपस में, तो क्या रहेगा, जल्दी से वो एस्केप कर जाएंगे, वेपर्स ज्यादा बनेंगे सर। तो मैं कह सकता हूं सर बेस्ड ऑन बॉन्डिंग कि आपके पास यहां पे sir <clears throat> vapour pressure of alcohol is more than vapour pressure of water. Simple सीधा सवाल आएगा, पहले बता रहा हूं एमसीक्यू के अंदर आता है, टिक मार दोगे या सुनो, लॉजिक पूछेगा, लॉजिक आपके सामने अवेलेबल है। पहला पॉइंट अपने पास ही हो गया। सेकंड क्वेश्चन जो बन सकता है वो बन सकता है बॉइलिंग पॉइंट पे। तो मुझे ये बताओ किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है, वाटर या अल्कोहल का? याद है किसी को क्या? किसी को याद है क्या? वाटर का बॉइलिंग पॉइंट सर याद है मुझे, नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहा हूं मैं, 100 डिग्री सेल्सियस, और इथेनॉल का लगभग 78 डिग्री सेल्सियस। अच्छा ऐसा कैसे सर? अब इस बॉइलिंग पॉइंट को प्रेशर से कैसे मेजर करेंगे सर, ये बताइए आप मुझे। जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है उसका वेपर प्रेशर कम हो जाता है। देख लीजिए आप, पानी को बॉइल करने में ज्यादा जोर आ रहा है, ज्यादा खर्चा आ रहा है, ज्यादा हीट लग रही है, बिकॉज उसका प्रेशर काफी कम है। तो बाहर के प्रेशर को मैच करने के लिए हमें ज्यादा देर तक ज्यादा टेम्परेचर पे बॉइल करना पड़ता है। लेकिन अल्कोहल में मॉलिक्यूल्स में इंटरेक्शन काफी वीक है, थोड़ा सा गर्म करते ही वो बाहर के प्रेशर को अचीव कर जाता है और हमारा बॉइलिंग पॉइंट आ जाता है। अच्छा, तो कॉन्सेप्ट क्या आया अपने पास कि vapour pressure is inversely proportional to boiling point. अगर किसी लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है तो उसका वेपर प्रेशर कम हो जाएगा। देख लीजिए, बॉइलिंग पॉइंट मींस टेम्परेचर, या सुनो, boiling point means temperature, because आपको उस वेपर प्रेशर को अचीव करने के लिए उतना ज्यादा गर्म करना पड़ेगा, बिकॉज आपको पता है what is P external, 1 ATM, उसको अचीव करने के लिए आपको काफी ज्यादा हीट करना पड़ेगा वाटर मॉलिक्यूल्स को, because of strong H bonding. इसको मैं अच्छे से समझा रहा हूं बिकॉज इन सब बातों को मुझे आगे चाहिए होगा। राउल्ट्स लॉ के अंदर ये सारी बातें मुझे जरूरत पड़ने वाली है, पहले बता रहा हूं, ऐसे मत देखो मुझे कि सर इतना कौन कराता है, ये काम की बात है भाई, ठीक है, वरना मारे जाओगे आगे जाके, ध्यान दो। <clears throat> आगे बढ़े, अब आ जाइए फर्स्ट पार्ट है कौन सा, liquid gas in liquid solution, Henry's law. बहुत ही प्यारा साइंटिस्ट है कौन, हेनरीज। हेनरीज बोलते हैं भाई कोई बड़ी बात मैं नहीं कर रहा, मैं बस इतना बता रहा हूं, प्रेशर बढ़ाओगे तो गैस की मात्रा लिक्विड में ज्यादा हो जाएगी, हाई प्रेशर पे गैस डिसॉल्व करोगे तो ज्यादा मात्रा गैस की डिसॉल्व हो जाएगी लिक्विड के अंदर। बात भी सही है सर, प्रेशर बढ़ा दोगे तो amount of gas in the liquid बढ़ जाएगा, ये तो हम भी जानते हैं, लेकिन मैथमेटिकली इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे आप? तो मैथमेटिकल लॉजिक दिया था आपके हेनरी भैया ने, हेनरीज लॉ ने। वो कहता है उसके अकॉर्डिंग क्या है कि partial pressure of any gas is proportional to its mole fraction, is mole fraction, yes और नो, चेक कर लीजिए आप। It's mole fraction, mole fraction मतलब अमाउंट, कितना ज्यादा अमाउंट वो गैस उस लिक्विड में सोल्यूबल है। तो गैस का हाई प्रेशर रहेगा तो गैस ज्यादा घुलेगी, गैस का ही प्रेशर कम है तो गैस कम घुलेगी ना भाई। इसलिए आप CO2 की बोतल्स में आप पेप्सी पीते हैं, गर्मी वैसे ही हो रखी है, पेप्सी पीते हो, वहाँ से पीते हैं, पेप्सी ढक्कन खोलते क्या होता है, फिस आवाज आती है सर। और फिस आवाज क्यों आ रही है? Because उसमें एक्स्ट्रा प्रेशर पे, हाई प्रेशर पे CO2 gas को बबल कर रखा है, CO2 gas को हाई प्रेशर पे डिसॉल्व कर रखा है। जैसे आप खोलते हो उसको आराम मिलता है, अरे भैया मुक्ति मिली। तो फिस, फिशिंग की आवाज आती है because of वहाँ से आपका CO2 जो एक्सेस, अ, प्रेशर पे घुली हुई थी वहाँ से निकल जाती है। Because her gas her liquid में कुछ ना कुछ मात्रा में सोल्यूबल होती है। अगर पोलर गैस है तो पोलर लिक्विड में ज्यादा घुलेगी, नॉन पोलर गैस है तो नॉन पोलर लिक्विड में ज्यादा डिसॉल्व होगी। The concept of like dissolves like. बात करते हैं पहले यहाँ देखिए ध्यान से। तो हेनरीज क्या बोलता है, अगर गैस का प्रेशर ज्यादा है तो उसका अमाउंट, उसका मोल फ्रैक्शन, उसके मोल भी ज्यादा होंगे लिक्विड के अंदर। ठीक है, चलिए अच्छी बात है सर। तो यहाँ क्या आ जाएगा, P gas is equal to K H multiply by mole fraction of gas. जय हो, बढ़िया सर। अब सारा गेम तो बीकर के अंदर हो रहा है भाई, सारा गेम तो बीकर के अंदर हो रहा है। बीकर मतलब लिक्विड के अंदर हो रहा है, लिक्विड में गैस डिसॉल्व कर रखे आपने, तो लिक्विड के मोल्स भी हैं, गैस के मोल्स भी हैं, यस और नो? ठीक है सर। तो मुझे बताओ गैस का पार्शियल प्रेशर क्या होगा? K H, that is Henry's constant. What is mole fraction of gas? Mole fraction क्या होता है सर? गैस के मोल डिवाइड बाय गैस के मोल प्लस लिक्विड के मोल्स। सही कह रहा हूँ सर मैं? तो बिल्कुल सही कह रहा है, कोई दिक्कत नहीं। ये फॉर्मूला है, चिपका दीजिएगा, सिंपल सवाल बनते हैं, सीधा आंसर आ जाए। बस एक अप्रोक्सीमेशन करनी है आपको, क्या exam में बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि गैस के मोल हमेशा ही लिक्विड से बहुत कम रहेंगे। अच्छा तो क्या होगा मुझे बताओ, अगर ये 1000 है और ये इसकी मात्रा 0.1 है तो 1000 प्लस 0.1 कुछ उखाड़ तो लोगे नहीं, लगभग सेम ही रहेगा, यस और नो। तो इतनी बड़ी वैल्यू के सामने लिक्विड के मोल्स काफी ज्यादा हैं तो उसके सामने गैस के मोल्स बहुत कम रहेंगे, चाहे कोई भी गैस। तो नीचे वाला जो आपने गैस प्लस लिक्विड लिखा है इसको आप अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं और क्या लिखेंगे, चूँकि लिक्विड के मोल्स काफी ज्यादा रहते हैं बेटा, तो आप क्या लिखेंगे, लिक्विड के मोल्स प्लस गैस के moles is nearly equal to liquid के मोल्स। अच्छा, ताकि आपका सवाल का जवाब जल्दी exam में आ जाए, ये करना पड़ता है, ठीक है, exam में करना पड़ेगा। तो क्या रहेगा, यहाँ देखिए आप वैल्यू पुट कीजिए आप, P gas partial pressure gas बराबर K H, K H Henry's constant exam में गिवन होगा, टेंशन मत लीजिए आप। मोल फ्रैक्शन गैस का आ जाएगा, हाँ सर ये रहा, ऐसे आ जाएगा सर, देख लीजिए, ये आपके exam का फॉर्मूला है, देख लीजिए ध्यान से आप एक बार, एज it is exam में चिपका दीजिएगा, के एच पता होगा, गैस के मोल्स लिक्विड के मोल्स निकालने का जुगाड़ दे रखा होगा, प्रेशर आ जाएगा। अब के एच क्या सर, के एच को बोलते हैं हेनरीज कांस्टेंट। के एच डिपेंड करता है गैस कौन सी है और लिक्विड कौन सा है। गैस बदलते रहोगे सेम लिक्विड रहेगा, के एच अलग होता जाएगा। गैस सेम है, लिक्विड बदलोगे तो भी के एच बदल जाएगा, यानी के एच डिपेंड करता है गैस पे भी और लिक्विड पे भी। It is a function of pair. कि गैस कौन सी है भाई साहब ये बताइए और लिक्विड कौन सा है ये बताइए। O2 gas पानी में अलग के एच, O2 gas benzene में अलग के एच, O2 gas CCl4 में अलग के एच आएगा। तो गैस का फंक्शन नहीं है, पानी का फंक्शन नहीं है, लिक्विड का फंक्शन नहीं है, दोनों का फंक्शन नहीं है। गैस पे भी डिपेंड करेगा कौन सी गैस है और कौन से लिक्विड में उसको आप डिसॉल्व कर रहे हैं। So K H is a function of both gas as well as liquid. तो ये आपका है हेनरीज लॉ का कुछ बेसिक बातें, इतना पता होगा ना exam में सवाल बन जाएगा। आगे बढ़े, डन है, चलिए हम्म, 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 आगे बढ़ते हैं भैया, आ जाओ। आपका फेवरेट नियम कौन सा? Raoult's law. इसी के लिए पढ़ा था मैं आपको वेपर प्रेशर के बारे में, because यही काम आएगा लिक्विड्स के अंदर। राउल्ट्स बोलता है कि भाई दो लिक्विड्स लेके आ जाओ, एक तुम आ जाओ एक मैं आ जाऊँगा, एक लिक्विड ए आ जाएगा लिक्विड बी आ जाएगा, उनको मिला दीजिए, मिक्सचर बना दीजिए। अच्छी बात है, अल्कोहल है मान लीजिए और वाटर मान लीजिए, उनको ऐड कर दीजिए, मिला दीजिए। प्योर वाटर का कुछ प्रेशर आ रहा था, vapour pressure of water, pure alcohol का कुछ प्रेशर आ रहा था, vapour pressure of pure alcohol. अच्छी बात है सर, आ रहा था, अब मिला दिया, मिक्सचर बना दिया। अब उस मिक्सचर में वाटर के मॉलिक्यूल्स भी हैं, अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स भी हैं। तो राउल्ट्स बोलता है कि उस मिक्सचर के अंदर दोनों का इंडिविजुअल कितना कंट्रीब्यूशन है प्रेशर का, वो मैं आपको बताऊँगा। अच्छा, इंडिविजुअल तो आपको पता ही है, इंडिविजुअल तो आपको पता ही है, आपने निकाल चुका है कि पानी का इतना है, अल्कोहल का इतना। मिक्सचर में पानी का कितना है और अल्कोहल का कितना है, इसका फॉर्मूला मैं आपको बताऊँगा। यानी कि अगर दो लिक्विड्स को मिक्स करेंगे तो उस मिक्सचर में दोनों कंपोनेंट का प्रेशर, इंडिविजुअल प्रेशर क्या रहेगा और टोटल प्रेशर क्या रहेगा, उसके बारे में बात करता है राउल्ट्स लॉ। आइए बात करते हैं। So in a solution of volatile liquids, the partial pressure of each component is proportional to its mole fraction. ये कहता है जितना ज्यादा अमाउंट होगा उसका प्रेशर ज्यादा होगा। अच्छा, अगर अल्कोहल की मात्रा ज्यादा है मिक्सचर में तो अल्कोहल के मोल ज्यादा होंगे। जी हाँ, मोल्स ज्यादा हैं तो उसका प्रेशर भी ज्यादा आएगा। ओके, पानी के मोल्स कम थे, पानी के अमाउंट कम था तो प्रेशर भी कम आएगा मिक्सचर के अंदर, प्योर के अंदर नहीं, मिक्सचर की बात कर रहा हूं। अच्छा, तो कैसे निकालेंगे सर? यहां देखिए आप, यहां देखिए आप, कुछ नहीं करना आपको, यहां देखिए आप। <clears throat> मान लीजिए आपके पास एक बीकर है, मान लीजिए आपके पास एक बीकर है, मान लिया सर, इतना तो मान ही सकते हैं, बढ़िया से देख लीजिए। इसमें भर दिया आपने कोई लिक्विड भर दिया मान लीजिए, बहुत छोटी सी बात है, फॉर्मूला बताऊंगा खत्म हो जाएगा ये। और मुझे पता आप इतना दिमाग लाओगे नहीं, तो सिंपल सी वीडियो देख लीजिएगा, काम आपका हो जाएगा बोर्ड के लिए पूरा। पानी भर दिया मैंने इसके अंदर, अब अल्कोहल भर दीजिए। अच्छा, पानी भर दिया और अल्कोहल ही भर दिया। सर मैंने सुना है पानी में अल्कोहल डालने से मजा आता है, मुझे नहीं पता भैया, ये मजा बाद में लीजिएगा, ठीक है। हाँ, एक समय के बाद मजा आएगा, अभी लोगे तो कुछ और हो जाएगा फिर। चलिए, पानी भर दिया, अल्कोहल भर दिया, अब क्या करेंगे सर? अब देखिए ध्यान से, फिर राउल्ट्स की बात करेंगे। राउल्ट्स बोलेगा कि प्योर पानी का प्रेशर कितना था। राउल्ट्स बोलता है प्योर वाटर का प्रेशर कितना था। मैंने बोला प्योर का प्रेशर पी नोट ए मान लेता हूं मैं, वाटर का। अच्छा, राउल्ट्स बोलता है कि प्योर अल्कोहल का प्रेशर कितना है, मैंने कहा पी नोट बी मान लेता हूं। So what is P naught A, P naught B? It is the vapour pressure of the pure component. Pure water का मतलब कुछ मिलाया नहीं, वाटर वाटर है पूरा, और प्योर अल्कोहल का। अच्छी बात है सर। तो डिफाइन कैसे करेंगे इसको? It is vapour pressure of pure component of pure. ये भी क्या हो जाएगा? Vapour pressure of pure, pure liquid A, pure liquid B. अच्छी बात है, ये तो हमको पता ही पहले से। अब इस मिक्सचर में मुझे बताइए, मिक्स हो चुका है, प्योर तो बचा नहीं कुछ भी, मसाला बन चुकी, खिचड़ी बन चुकी है। अब क्या रहेगा यहां देखिए, तो मुझे बताइए अब ए का प्रेशर कितना होगा और मुझे बताइए इसी मिक्सचर में अब बी का कितना कंट्रीब्यूशन होगा। तो राहुल बोलता है मैं आपको बताता हूं। अच्छी बात, आपने मुझे पी नोट ए दिया, पी नोट बी दिया, अच्छी बात। अब मैंने मिक्सचर बना चुका है, अब मैं उस मिक्सचर में ए का कितना कंट्रीब्यूशन है अब और बी का कितना कंट्रीब्यूशन है अब मैं बता देता हूं, डिपेंडिंग उसका कितने मोल्स है, कितना फ्रैक्शन अपने पास है। अच्छी बात। तो राउल्ट बोलता है what is P A? P A is equal to P naught A multiply by mole fraction of A. What is PB? P naught B multiply by mole fraction of B. देख लीजिए फटाफट से, एक बार नजर मार लीजिए।
यानी कि अगर आपको एक्स ए और एक्स बी पता है, मतलब मोल फ्रैक्शंस पता है, P naught A P naught B पता है, तो इस मिक्सचर के अंदर ए का प्रेशर कितना होगा अब, इस मिक्सचर के अंदर बी का प्रेशर कितना होगा अब आ जाएगा। मुझे खुद बताओ, अगर ए का एक्स ए की वैल्यू ज्यादा है तो पी ए भी ज्यादा आएगा या सुनो, और एक्स बी की वैल्यू ज्यादा है तो पी भी ज्यादा आ जाएगा। तो डिपेंड करता है किस कंपोनेंट का कितना यहाँ पे आपने अमाउंट भर दिया है। ज्यादा अल्कोहल रहेगा, अगर ज्यादा अल्कोहल है और कम पानी है तो मजा ज्यादा आएगा सर। ऐसे तो करते हैं भैया, अल्कोहल कम रहता है सर, पानी ज्यादा रहता है। नहीं नहीं सर, उल्टा बोल दिया आपने, पानी कम रहता है सर, अल्कोहल ज्यादा रहता है। अपना अपना हिसाब देख लीजिएगा, यस और नो। अगर अल्कोहल ज्यादा है तो उसका अब प्रेशर भी ज्यादा आएगा, अगर पानी ज्यादा है तो पानी ज्यादा होने की वजह से उसका प्रेशर पानी की वजह से ज्यादा आएगा अपने पास। ऐड कर दो दोनों को, yes. So what is total pressure PT, वो हो जाएगा contribution of A plus contribution due to B. तो इस सिस्टम का, इस बीकर के अंदर जो वेपर्स बन रहे हैं भैया, उन वेपर्स की वजह से टोटल प्रेशर कितना आ रहा है सर, वो तो पीटी हो जाएगा, वो तो पीटी हो जाएगा sir. What is PT? PA plus PB, बस खत्म question. What is PA? P naught A X A plus P naught B X B हो जाएगा। ये सुनो, exam में सिंपल सवाल आता है, आपको P naught A P naught B दिया होगा, मोल्स दिए होंगे, फ्रैक्शन निकाल लीजिएगा, आगे बढ़ जाएगा। खैर एंड में कुछ क्वेश्चन कराऊँगा तो समझ में आ जाएगा, हो जाएगा। सर एक्स एक्स बी कैसे निकालेंगे, दोनों के मोल्स दिया होगा, और अगर आपने एक्स ए निकाल लिया ना, अलग से कुछ नहीं करना आपको। आपको पता है कि मोल फ्रैक्शन का सम कितना होता है, वन होता है सर। तो अगर एक्स ए आ गया तो X B one minus X A हो जाए, इजीली आ जाए, डन। चलिए <clears throat> तो ये कुछ फॉर्मूले हैं रिगार्डिंग राउल्ट्स लॉ के बारे में कि ऐसे इस तरीके से आपको फॉर्मूले को अरेंज करना है। तो पीए क्या होगा, P naught A X A, done. PB क्या होगा, P naught B X B, done. Add कर दो, पीटी आ जाएगा, खत्म। इसका मान लीजिए पीए कितना है, पचास आया, पीबी सत्तर आया, तो पीटी कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। ऐसे ही सिंपल क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं इस पे। आगे बढ़े, चलिए। तो ये तो आपने अच्छी अच्छी बातें कर ली सर, ये तो बड़ी बेसिक बातें होगी फॉर्मूले बाजी की। हाँ, कभी कभी यहाँ से थ्योरी बन जाती है। अच्छा, थ्योरी पे सवाल बन जाता है कि भाई ये सोल्यूशन आइडियल है कि नहीं, ये सोल्यूशन नॉन आइडियल है कि नहीं, ये सारी बातें। अच्छा, यानी कि राउल्ट्स लॉ आइडियल सोल्यूशन पे एप्लीकेबल है, नॉन आइडियल पे एप्लीकेबल नहीं है। फिर मैं ये बोलूं कि what is ideal solution, the solution which is applicable और which follows Raoult law. The solution which does not follow Raoult's law are known as non-ideal solutions.
जैसे आपने पढ़ा होगा क्लास ग्यारहवीं में ideal gas, non ideal gas, सुना है? पढ़ा तो पता नहीं, सुना तो कम से कम होगा ना। हाँ सुना है सर, एक रियल गैस होती थी, हाँ बस ऐसे ही मान लीजिए आप, वो गैस हटा दीजिए, लगा दीजिए सोल्यूशन, लिक्विड लगा दीजिए वहाँ पे। अच्छा तो आइडियल सॉल्यूशंस, आइडियल मिक्सचर, बस ऐसे मान लीजिए आप। अगर फॉलो करेंगे तो राउल्ट है, फॉलो नहीं करेंगे तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन हो जाएगा। हाँ ऐसे मान लीजिए आप। अगर आपका मिक्सचर फॉलो करेगा राउल्ट को, मजा आएगा, आइडियल है। फॉलो नहीं करेगा मारा जाएगा, नॉन आइडियल है अपने पास। तो सर कैसे पता करेंगे फॉलो क्या नहीं किया? फॉर्मूले से। आपके पास राउल्ट का फॉर्मूला है, हाँ सर, आपने थ्योरेटिकली उसका निकाला प्रेशर, पीटी निकाल लिया आपने, फिर आप गए लैब, भागे भागे लैब में गए, भाग भाग के आप आपने लैब में उस मिक्सचर का एक्सपेरिमेंट किया और एक्सपेरिमेंटल प्रेशर निकाला पीटी डैश। अब वो पीटी राउल्ट के फॉर्मूले से और पीटी डैश एक्सपेरिमेंटली अगर मैच कर गया तो बल्ले बल्ले है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। जो मैंने पढ़ाया exam में आ गया तो मजे आ जाएँगे, आपका फुल मार्क्स आ जाएँगे, और क्या चाहिए आप। लेकिन हो सकता है कि भाई आपका एक्सपेरिमेंट करते हुए वैल्यू ज्यादा या कम आ जाए राउल्ट के मुकाबले। अच्छा तो फिर क्या होगा? तो क्या राउल्ट को फॉलो किया आपने? नहीं सर, या तो वैल्यू ज्यादा है या कम है, दोनों ही शर्तों में फॉलो नहीं हो रहा सर, यानी कि they will form non ideal mixture और non ideal liquid solutions. Okay okay okay, अब भाई ध्यान से ये समझ लिया आपने। अच्छा अब इन बातों को फटाफट से विद एग्जांपल्स नोट कर लेते हैं। तो what is ideal solutions? Follow Raoult's law, follow Raoult's law, बस एक एक लाइन पता होगी ना, exam में याद आ जाएगा। What is non ideal solution? दो प्रकार के होंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव, बात करेंगे अभी। Do not follow Raoult's law, ये भी है तो वही नॉन आइडियल तो है ये, do not follow Raoult's law, यहां तक तो ठीक है सर। फॉलो का मतलब फॉर्मूले कैसे और एक्सपेरिमेंटली वैल्यू बराबर आनी चाहिए, ठीक है सर। अब, अब देखिए ध्यान से आप एग्जाम्पल्स बताइए आप मुझे कि इसके एग्जाम्पल्स क्या रहेंगे, इसके एग्जाम्पल्स क्या रहेंगे। बात करें एग्जाम्पल्स नेक्स्ट स्लाइड में आपके पास आ जाएँगे। मोटी बात ये देखिए आप कि आप कैसे पता करेंगे कि डेविएशन पॉजिटिव है कि डेविएशन नेगेटिव है। आपका आंसर गलत आ रहा है, बराबर तो नहीं आ रहा ना, ज्यादा या कम आ रहा है, तो ज्यादा या कम कैसे पता किया आपने? वैल्यू निकाली लैब में। अब CBSE exam में, किसी भी board exam में लैब में तो जाओगे नहीं, पेपर में कैसे पता करोगे कि डेविएशन नेगेटिव है या पॉजिटिव है? अच्छा आइए, ये बड़ा भोला इंसान है बेटा, बहुत ही मासूम है। अगर मासूम है तो क्या होगा, इसका पहला प्रॉपर्टी आ जाएगी कि volume change of mixing zero आ जाएगी।
जीरो मतलब सर 50 एम एल अल्कोहल है, 50 एम एल वाटर है, ऐड कर देंगे 100 एम एल हो जाएगा सर। फाइनली 100 है, इनिशियली 50-50 था, तो चेंज जीरो आएगा सर। इसमें कौन सा दिमाग लगा रहे हो आप? अरे मुन्ना भैया ऐसे नहीं काम चलता कि तुम्हारे 50-50 ये मैथमेटिक्स नहीं है, ऐसे नहीं चलते Chemistry. हो सकता है बाद में इंटरेक्शन अच्छे से हुआ हो और पहले इंटरेक्शन कमजोर रही हो। अच्छा, हो सकता है वाटर वाटर में स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन थी, उसमें आ गया अल्कोहल का मॉलिक्यूल, अब अल्कोहल और वाटर में वीक इंटरेक्शन है, तो स्पेस बढ़ जाएगा ना, उन मॉलिक्यूल्स को वॉल्यूम ज्यादा चाहिए होगी ना। हाँ सर, तो ये हिसाब मत कीजिएगा, तो वो सारा अच्छा अच्छा हिसाब जो आप करते हैं वो यहां कीजिएगा। ऐसे सॉल्यूशंस जिसमें पहले जो वॉल्यूम थी ऐड करने के बाद और जो मिक्सचर की वॉल्यूम है वो सेम रहेगी, तो उनको बोलेंगे ideal solution. Volume change of mixing will be zero. दूसरी बात, इसमें एंथैल्पी चेंज भी जीरो रहेगी। बहुत भले इंसान है ये लोग, कहता है ना हमें एनर्जी देनी है आपको, ना हमें आपसे एनर्जी चाहिए, हमारे आपस का मामला है, कुछ बॉन्ड तोड़ेंगे, उन्हीं बॉन्ड के एनर्जी से कुछ नए बॉन्ड बना लेंगे भैया, आप मत दिमाग लगाइए। अच्छा, मैंने कहा ठीक है, कैसे करोगे? ये बोलता है शुरू में कुछ हमारे पास <clears throat> प्योर फॉर्म में ये वाले बॉन्ड काम कर रहे थे, ए ए बॉन्ड्स, ये इंटरेक्शंस थी, या कौन सी थी, बी बी इंटरेक्शंस थी। प्योर ए में ए इंटरेक्शंस थी, प्योर बी में बी बी इंटरेक्शन थी। आपने मिलाया, मैंने कहा अब हो जाएगी भाई साहब ए बी इंटरेक्शन। तो मैंने कहा नए बॉन्ड बने हैं, कुछ तो फायदा होगा, कुछ तो नुकसान हुआ होगा। कहता नहीं, जिस स्ट्रेंथ के बॉन्ड तोड़े मैंने लगभग उसी स्ट्रेंथ के बॉन्ड बनाए हैं मैंने। बॉन्ड एंथैल्पी यानी कि बॉन्ड एनर्जी का चेंज भी जीरो आएगा। 50 जूल खर्चा आया बॉन्ड तोड़ने में, और जब बॉन्ड बना तो लगभग उतनी ही हीट आपको मिल गई, रिएक्शन will be exothermic. तो अच्छा, फिर तो सर मजा आ गया ना, एक रुपया गया ना एक रुपया आया सर। हाँ, मतलब हिसाब बराबर रहा, कुछ खास मजा तो नहीं आया ना, रिस्क तो जीरो है तो जीरो रहेगा सब कुछ, कोई दिक्कत ही नहीं है फिर तो जीरो। तीसरा सर, एक चीज तो अच्छी होनी चाहिए सर कोई, हाँ एक चीज अच्छी बेटा, entropy of mixing is positive. चलो सर आपने कुछ तो अच्छी बात बताई हमको। हाँ भैया, मूर्खों में कुछ तो अच्छी बात बताऊं आपको मैं, exam ऐसे चले जाओगे भैया, कुछ सब जीरो करके आ जाओगे, जीरो जीरो जीरो, नहीं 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 यार, एक आध चीज पॉजिटिव नेगेटिव भी होती है। तो मुझे पता what is entropy. Sir entropy मतलब रैंडमनेस, चलो उतना ही मान लीजिए आप, होता है रैंडमनेस। और मिक्सिंग इज ऑलवेज स्पॉन्टेनियस। क्या बोला मैंने, मिक्सिंग करते हैं तो it is always a random और अ स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। छोड़ो वो सब, entropy change of mixing is positive.
चूंकि लास्ट ईयर आ चुके हैं इसलिए बता रहा हूं, exam में आ सकता है। एमसीक्यू, एमसीक्यू में आएगा कि एंट्रोपी चेंज के बारे में बताइए क्या रहेगा। एंट्रोपी चेंज चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, तीनों में ही, तीनों ही केस में एंट्रोपी चेंज हमेशा पॉजिटिव आएगा सिस्टम का। तो इसके लिए आपको अलग से दिमाग नहीं लगाना है, समझ गए? Because mixing कैसे भी हो, mixing is always spontaneous. Delta G negative हो जाएगा तो थर्मोडायनेमिकली डेल्टा एस को पॉजिटिव होना पड़ेगा। सिस्टम की बात कर रहा हूं मैं, मत लगाइए दिमाग, इसलिए बता रहा हूं, रट्टा मार लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो ये सारी बातें आपने बता दी। इसमें आइए सर, डेविएशन कौन सा है? पॉजिटिव। डेविएशन कौन सा है? नेगेटिव। पॉजिटिव मतलब नंबर ज्यादा आ गए। अच्छा, मैं चाहता हूं आपके 95 मार्क्स आए, आप 100 मार्क्स लेके आ गए exam में, सर मजा आ जाएगा। हाँ चलो वही बात यहां हो रही है। मैं चाहता हूं आप 95 लाए, आप 90 मार्क्स लेके बैठे हैं, फिर बहुत मजा आएगा इस तरफ से, बहुत घुसे पड़ेंगे फिर आपको। अच्छा सर, तो या तो ज्यादा करो या कम से कम उतना करो, कम मत कीजिए, कम करोगे तो डेविएशन नेगेटिव हो जाएगी। अच्छा तो सर ये सारे पैरामीटर यहां क्या रहेंगे अपने पास। पॉजिटिव कब होगी सर? पॉजिटिव रहेगी, बात करते हैं अल्कोहल प्लस वाटर के एग्जाम्पल में, जिसको हम शुरू से कंज्यूम कर रहे हैं, मतलब यूज कर रहे हैं। अच्छा अब मुझे बताओ, वाटर वाटर के बीच अच्छे इंटरेक्शंस काम कर रहे थे सर, उसमें डाल दिया आपने अल्कोहल। वाटर वाटर का स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था, स्ट्रॉन्ग एच बॉन्डिंग थी, उसमें डाल दिया आपने अल्कोहल, तो अल्कोहल और वाटर में अब कमजोर बॉन्ड बनना स्टार्ट हो जाएगा आफ्टर the mixing. अच्छा तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड पहले थे और जो नए बॉन्ड बने वो थोड़े से कमजोर बने। स्ट्रॉन्ग बॉन्ड मतलब स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन, मतलब आसपास एटम्स रहेंगे आपके, आसपास मॉलिक्यूल्स रहेंगे आपके, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शंस है ना। ओहो अब वीक होगी मिक्सचर के अंदर, तो मुझे बताओ यहां स्पेस ज्यादा चाहिए या यहां स्पेस ज्यादा चाहिए मॉलिक्यूल को? सर फाइनल पोजीशन में आ, आपको स्पेस ज्यादा चाहिए होगा। इसका मतलब 50 एम एल पानी और 50 एम एल अल्कोहल को मिला देंगे तो फाइनल बीकर का वॉल्यूम 100 एम एल से ज्यादा आएगा। समझ गए यस और नो? समझ गए होगे यस और नो? Because अब उनको स्पेस ज्यादा चाहिए, because water और अल्कोहल में कमजोर बॉन्ड बने हैं, वाटर वाटर में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग हो रही थी, तो वॉल्यूम चेंज क्या आएगा? पॉजिटिव आ जाएगा सर। 50 50 था, फाइनल कितना हो जाएगा? 102 एम एल, 103 एम एल, तो चेंज क्या आएगा? 50 50 100 माइनस 102, तो 102 में से आप इनिशियल वैल्यू माइनस करेंगे तो चेंज आपके पास बढ़ के कुछ आएगा, जीरो नहीं आएगा, जीरो नहीं आएगा, क्या आएगा? अच्छा ये तो गजब बात है सर, ये तो बहुत ही गजब बात है sir. Volume of mixing is positive.
ठीक है, आगे बढ़े, चलिए अब देखिए ध्यान से आप, ये तो पॉजिटिव होगी, ये मैं आपको समझा क्यों रहा हूं because इसको रट्टा नहीं मारना आपको, ये exam में आप बना लोगे because examples रट्टा मारने आपको, वो एग्जाम्पल्स रटे होंगे ना तो आप समझ लोगे हाँ यार बॉन्ड वीक और बॉन्ड स्ट्रॉन्ग का मीनिंग क्या आ रहा था। अब मुझे बताओ नए वाले बॉन्ड वीक है कि, कि क्या स्ट्रॉन्ग है? सर नए वाले बॉन्ड पॉजिटिव के केस में कमजोर है सर, तभी वॉल्यूम ज्यादा चाहिए। अगर नए वाले बॉन्ड कमजोर हैं तो बॉन्ड बनने से एनर्जी निकलती है, ये बात पता होनी चाहिए, नहीं पता तो याद कर लो। जब बॉन्ड बनते हैं बॉन्ड फॉर्मेशन से हीट रिलीज होती है, कमजोर बॉन्ड बना है क्या ही हीट मिलेगी, और बॉन्ड तोड़ा तो स्ट्रॉन्ग वाला, खर्चा ज्यादा आ गया, खर्चा क्या सौ रुपए का मिले पचास रुपए, नुकसान हुआ क्या फायदा हुआ? नुकसान हो गया सर, तो क्या होगा फिर? अरे sir enthalpy change of mixing, ओहो पॉजिटिव आ गए सर, एंडोथर्मिक प्रोसेस है ये तो, एंडोथर्मिक कि सौ रुपए लगाए मिले मुझे पचास रुपए, कमजोर बॉन्ड बनाया मैंने यार बिना हुआ, और कमजोर बॉन्ड बनेगा तो स्पेस ज्यादा घेरेगा, खर्चा ज्यादा करेगा, बताओ। ओहो अच्छी बात है, कोई नहीं सर। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ए बी बॉन्ड जो बने हैं आपके, नए बॉन्ड जो बने हैं वो काफी कमजोर हैं पहले वाले ओरिजिनल प्योर के मुकाबले। अच्छा, so new interactions are weaker than old interactions. Sir entropy change तो पॉजिटिव रहेगी ना? हाँ भैया, मिक्सिंग इज ऑलवेज स्पॉन्टेनियस, इसकी चिंता मत कर, ये यहां भी पॉजिटिव थी, यहां भी पॉजिटिव रहेगी, एक बार ध्यान से देख ले तू। अब नेगेटिव का क्या मतलब है सर? इसका उल्टा कर दीजिए आप, ठीक इसका उल्टा कर दो, बस खत्म क्वेश्चन। उठाइए उल्टा कर दीजिए, वॉल्यूम नेगेटिव है पॉजिटिव है, यहां नेगेटिव हो जाएगी सर, बस नेगेटिव में सब कुछ नेगेटिव कर दीजिएगा एंट्रोपी के अलावा, वरना तुम्हारे मार्क्स नेगेटिव हो जाएंगे फिर। एंथैल्पी मिक्सिंग पॉजिटिव है, नेगेटिव कर दीजिएगा। एंथैल्पी मिक्सिंग नेगेटिव का मतलब हमें फायदा हुआ है, एनर्जी रिलीज हुई है, पचास रुपए खर्च किए और सौ रुपए मिल गए, अरे वाह मजा आ जाएगा सर। हाँ तो पचास में क्या ही मजे करोगे, बट एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको, समझ गए, अच्छी बात। अब मुझे बताओ नया बॉन्ड क्या रहेगा सर? अब नया बॉन्ड मजबूत बनेगा सर, अब नया बॉन्ड मजबूत बनेगा सर, जी हाँ। एग्जाम्पल क्या रहेगा इसका? सपोज आपके पास एचसीएल है, एसिड है और वाटर है, मान लीजिए कोई भी स्ट्रॉन्ग एसिड ले लीजिए, स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस प्लस वाटर, तो क्या रहेगा? वाटर और वाटर के बीच में अच्छे बॉन्ड है पहले मानता हूं मैं, लेकिन वाटर में डाल दीजिए एसिड को तो वो मजा डबल हो जाएगा, बॉन्ड की स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा इंक्रीज कर जाएगी because H positive आ चुका है, तो यानी कि वहां पे आयन डाइपोल इंटरेक्शन स्टार्ट हो चुके हैं। पहले तो डाइपोल डाइपोल थे, नॉर्मल एच बॉन्डिंग था, समझ गए, डाइपोल डाइपोल मतलब। अब H plus आ चुका, आयन बन चुका है, यानी कि अब यहाँ पे आयन डाइपोल आ चुका है, strong preference of strong, uh, force of H bonding start हो जाएगी अपने पास।
अच्छा समझ नहीं आया ना, मुझे पता है, टट्टा मार लो एकदम से कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वाटर, स्ट्रॉन्ग बेस और water, they will form negative deviation. हालांकि कोई बड़ी बात नहीं समझना, वाटर वाटर में कोई चार्जेस थोड़ी ना है बेटा, तो क्या होगा, डाइपोल है दोनों, डाइपोल डाइपोल। अब H plus charge है और वाटर चार्जलेस है, तो एक आयन हो गया, एक डाइपोल हो गया, आयन डाइपोल, और आयन डाइपोल स्ट्रॉन्ग रहेगा बजाय डाइपोल डाइपोल के, तो बनने वाले बॉन्ड मजबूत रहेंगे। बॉन्ड मजबूत है, फायदा आपको रहेगा। अब मुझे बताओ, पहले बॉन्ड दूर दूर थे, अब बॉन्ड पास पास है, तो वॉल्यूम चेंज क्या आ जाएगी? अब स्पेस कम चाहिए, पहले स्पेस ज्यादा चाहिए था, तो वॉल्यूम चेंज क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। देख लीजिए एक बार, मुझे बताइए यस और नो, एग्जाम्पल के रूप में लिख सकते हैं <clears throat> वाटर प्लस एच से लिख लीजिए आप, कोई भी एसिड या कोई भी बेस अगर वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग है तो। चलिए ये क्लियर है। अब चाहो तो कुछ एग्जाम्पल्स को आप साथ में सप्लीमेंट कर सकते हो, यहां देख लीजिए ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, याद करने, ये सारे एग्जाम्पल्स NCERT से हैं, ये आपको याद कम से कम होने चाहिए। ये सुनो, इसकी बात करते हैं भोले मानस की, कि आइडियल के अंदर से क्या केस बन रहा था, ब्रोमोइथेन प्लस क्लोरोइथेन, जिसमें नाम सेम आएगा ना वो आइडियल का केस बन जाएगा। Benzene toluene, bromoethane chloroethane, pentane hexane, N pentane N hexane, similar दिखने वाले मॉलिक्यूल्स, सेम नाम type molecules will be ideal. देख के पहचान लोगे आप, अरे मासूम है तो आइडियल रहेगा, मिलाओगे सब बराबर रहेगा। बेंजीन टोलुइन इस प्रकार से। अब इस कुछ एग्जांपल्स हैं देखिए आप, जैसे chloroform alcohol, benzene alcohol, C two H five ethanol plus C C L four और ये अल्कोहल और वाटर, ये तो हम जानते ही, बात की थी इसके बारे में, और देख लीजिए यहां बनने वाले बॉन्ड कमजोर रहेंगे, सब कुछ पॉजिटिव पॉजिटिव रहेगा। यहां बनने वाले बॉन्ड ताकतवर रहेंगे भैया, वॉल्यूम चेंज नेगेटिव। अच्छा बॉन्ड बना है, फायदा आपको होगा, एनर्जी आपको मिलेगी, प्रोसेस एक्सोथर्मिक है, डेल्टा एस नेगेटिव, बस एंट्रोपी पॉजिटिव रहेगा because it is always spontaneous. समझ गए हो? अगर इसके एग्जाम्पल्स लिखने को आ जाएंगे कर दीजिएगा भैया exam में, ऐसे मुंह मत देखो मेरा, exam में आपको पेपर, पेपर देना है, ठीक है। और सारे क्वेश्चन यहीं से बनने वाले हैं, पहले बता रहा हूं आपको, because हम ट्राई करते हैं कि आप तक जो कंटेंट जाए वो बेस्ट जाए बेटा, और एकदम exam स्पेसिफिक जाइए, board exam स्पेसिफिक जाइए। यस सुनो बेटा, चलिए अब आ जाइए इसकी बात। अक्सर exam में आजकल तो आता नहीं है, पहले exam में आता था, आजकल आना बंद हो चुका है, आजकल ये जेई वेई में आता है, बोर्ड में इसकी वेटेज कम हो गया बेसिकली।
अब एजोट्रोप क्या रहेगा बेसिकली अपने पास, what is azeotrope? कई बार क्या होता है बेसिकली जो, अ, नॉन आइडियल सॉल्यूशंस हैं जिसमें डेविएशन नेगेटिव या पॉजिटिव होती है, ये अक्सर आपका एजोट्रोप्स बनाते हैं। और एजोट्रोप्स क्या होते हैं? They have constant boiling point, they are constant boiling mixture. होते मिक्सचर ही हैं लेकिन इनका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स हो जाता है। अच्छा, और इनको आप सिंपल फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से सेपरेट भी नहीं कर सकते हो, हालाँकि वो लैब की टेक्निक्स हैं, इतना आपके exam रेलिवेंट नहीं है। तो दो तीन बातें मैंने बताई, they are mixtures having constant boiling point, पहली बात, and they can not be separated by simple fractional और फिजिकल फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। किसी केमिकल मेथड से इनको आप सेपरेट कर सकते हो, बट किसी फिजिकल मेथड से like FD you can't separate, हाँ या ना। अब आते हैं, दो टाइप के होते हैं, maximum and minimum. Maximum and minimum boiling azeotrope अपने पास। ये एग्जांपल्स आ जाएगा बेटा नेगेटिव डेविएशन का, बस खत्म। और ये एग्जांपल आ जाएगा पॉजिटिव डेविएशन का। एक बार ध्यान से देख लीजिए अपने पास, समझ लीजिए आप ध्यान से अपने पास। Maximum boiling azeotrope, maximum boiling azeotrope अपने पास। अब मैक्सिमम बॉइलिंग का मतलब क्या है? बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो जाएगा, बॉइलिंग ज्यादा करनी पड़ेगी। क्यों? डेविएशन नेगेटिव है, नेगेटिव मतलब स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, बाद के बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बने हुए हैं, तो उनको तोड़ने में, गर्म करने में, वेपर बनाने में ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट देनी पड़ेगी ना। तो मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट मतलब नेगेटिव डेविएशन, और मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट मतलब बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम है। क्यों? पहले से ज्यादा प्रेशर है। प्रेशर ज्यादा क्यों है? बिकॉज बॉन्ड्स कमजोर हैं। अगर बॉन्ड्स कमजोर हैं तो वेपर ज्यादा बने होंगे, पहले ही वेपर ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा सर। तो अगर मिनिमम है, अरे उल्टा कर दी, मिनिमम है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा? पॉजिटिव आ जाएगा, और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा नेगेटिव। समझ गए हो? समझ गए हो? बिकॉज यहाँ पे पॉजिटिव कैसे आएगा बेटा? बिकॉज यहाँ पे आपका जो पीटी है, प्रेशर है, वो मोर देन है राउल्ट प्रेशर के, वो मोर देन है राउल्ट्स प्रेशर के। तो प्रेशर पहले से ज्यादा है सर, प्रेशर पहले से ज्यादा है। अगर प्रेशर ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा, कम मतलब मिनिमम हो जाएगा। अच्छा, और यहाँ आपका जो पीटी है भाई साहब वो राउल्ट से कम हो जाएगा ना, बिकॉज नए वाले बॉन्ड मजबूत बने हैं, तो मार्क्स कम आएँगे आपके। अच्छा, अब मार्क्स कम है तो डांट ज्यादा पड़ेगी, मार ज्यादा पड़ेगी ना भाई, यस और नो? आप बोल के च-, ग-, गए हो घर पे कि भैया कुछ हो जाए 95 मिनिमम आएँगे, अच्छा अब पता नहीं पांच दस पंद्रह बीस आगे कैसे बोले, पांच छह मिला, पांच छह बच्चों को मिला के मार्क्स नहीं बन पा रहे उतने, तो, तो ऐसे नहीं होना चाहिए। और इसलिए हमेशा exam, आप घर पे ना exam थोड़ा मार्क्स कम बोल के जाया करो कि मम्मी अस्सी आ जाएंगे बस, मतलब आपको पता है कि एक आंख से भी लिखूंगा तो भी अस्सी आ जाएंगे मेरे, फिर भी घर पे थोड़ा कम बोल के जाओ, एक्सपेक्टेशन कम दो घर वालों को, और एक्सपेक्टेशन के बियॉन्ड काम करके दिखाओ आप कि मैंने अस्सी बोले थे, देखो एटी फाइव आ गए, देखो नाइनटी आ गए मेरे, देखो नाइनटी फाइव आ गए, वो खुश हो जाएंगे। अब आप पहले सौ आएंगे मेरे तो, तो दिन वाली बात है, सौ आ गए तो चिल्लाना क्यों है उसके लिए, सौ आएंगे सौ आएंगे, अब फिर अस्सी आ जाएंगे, सत्तर आ जाएंगे, फिर डिफेंड करोगे तो ये पटा था सर ने पढ़ाया वहां से कुछ नहीं आया, फालतू बातें करोगे। तो कम बोल के चलो, फिर ज्यादा वहां पे आपका परफॉर्मेंस होना चाहिए, ये सुनो, ताकि आपसे उम्मीद ही कम है कि ये कुछ वैसे ही नहीं करने वाला है, तो एकदम तुम कर दोगे अच्छा अस्सी बोल गया था, नाइन्टी फाइव आ गया, हाँ बस थोड़ा सा सर की वीडियो देख ली थी मैंने, मजा मुझे आ गया था, और थोड़ा सा मैं <clears throat> deviation के साथ गया था कि मैं पॉजिटिव के साथ मुझे जाना है, अस्सी बोलूंगा तो ज्यादा लेके आऊंगा मैं। तो आप थोड़ी सी सामने वाले को कम एक्सपेक्टेशन दीजिए, ताकि उसके बाद आप थोड़ा सा बेटर करेंगे तो आपका मूल्यांकन बेटर हो जाए, ठीक है। पहले बता रहा हूं, स्पेशली, अ, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में ऐसा होता है, आप बोल देते हैं फर्स्ट रैंक आ जाएगी, ये रैंक आ जाएगी, वो रैंक आ जाएगी, वो अपने हाथ में नहीं है वो चीज ना, इसलिए तो आप कम से कम बोले कि भैया हम क्वालिफाई कर जाएंगे, कुछ आ जाए तो अच्छी बात है, बोर्ड में अस्सी मार्क्स चाहिए, नब्बे आ गए बहुत अच्छी बात, इस प्रकार से। ये सुनो, चलिए, तो ये था आपका राउल्ट्स की बातें सारी खत्म होगी, ठीक है। आ जाइए अब राउल्ट्स की बात करते हैं वेपर फेज में। कई बार होता है क्या बेटा कि वेपर फेज का आपसे पूछता है what is mole fraction. Raoult's law में वेपर बन रहे थे या सुनो मिक्सचर के, उस मिक्सचर में जो वेपर्स हैं उनका कितना फ्रैक्शन है, कैसे निकालेंगे सर? राउल्ट बात करता है लिक्विड फेज की, वेपर फेज की कैसे बात करेंगे सर? वेपर फेज के लिए, गैस फेज के लिए बात करते हैं डाल्टन्स नियम की, Dalton's law of partial pressure. अच्छा, क्लास इलेवेंथ गैसियस स्टेट, मुझे पता आपको याद नहीं है, दिमाग मत लगाओ, दिमाग मत लगाइए, यहां देखिए Dalton's law of partial pressure. Dalton ये कहता है <clears throat> कि अगर आपके पास गैस मिक्सचर है तो उस गैस मिक्सचर में किस गैस का कितना प्रेशर है। अच्छा, ये तो निकाल लेंगे सर, दो गैस हैं, टोटल प्रेशर दस एटीएम है, तो इसका दो होगा, उसका आठ हो जाएगा, इसका तीन, इसका सात हो जाएगा। जी हाँ, मिक्सचर के अंदर इंडिविजुअल प्रेशर कितना होगा गैसेस का निकाल लोगे। राउल्ट क्या बोलता है कि लिक्विड मिक्सचर के अंदर इंडिविजुअल प्रेशर क्या होगा, लिक्विड की बात करता है राउल्ट, और डाल्टन वेपर की बात करता है कि वेपर के अंदर इंडिविजुअल प्रेशर कितना होगा। बस इतना फर्क अपने पास है। तो डाल्टन का लॉ बेटा, इसका फॉर्मूला क्या आता है अपने पास कि partial pressure of any gas is equal to what, mole fraction of that gas into PT, into PT. ये कौन सा मोल फ्रैक्शन है? ये वेपर फेज का यानी कि गैस का मोल फ्रैक्शन है। इसको चाहो तो सिंबल चेंज कर लीजिए, वाई ए कर लीजिए, ताकि कंफ्यूज ना करो कि एक्स ए और वाई ए सेव ना हो जाए। क्या कर लो बेटा, इसको वाई ए बना लो, मल्टीप्लाई बाय पीटी, देख लीजिए आप। तो राउल्ट बोलता है अगर आपको उस वेपर का टोटल प्रेशर पता है ना, तो मैं आपको इंडिविजुअली प्रेशर बता दूँगा और मोल फ्रैक्शन के साथ आप इक्वेट कर सकते हैं। सिमिलरली उसी मिक्सचर में गैस बी का प्रेशर कितना होगा, Y B multiply by P T. अरे वाई ए वाई बी क्या? अरे यही तो गजब की बात है, ये जो वाई ए और वाई बी है ये मोल फ्रैक्शन है वेपर फेज में। What is X A X B? Liquid में, लिक्विड फेज के अंदर अमाउंट फ्रैक्शंस। वेपर बना, वेपर्स में आ चुका है ए और बी, हाँ सर, तो वेपर में कुछ अमाउंट भी तो होगा। ए का अमाउंट वाई ए, बी का अमाउंट वाई बी, फ्रैक्शन की भाषा में। तो what is Y A Y B? It is mole fraction in the vapour phase. जिंदा हो भाई, बताइए मुझे, mole fraction in vapour phase. चलिए भैया, अब इसे आपको कंपेयर करना राउल्ट के हिसाब से। सर ये पीए कौन सा है, ये राउल्ट वाला है क्या? हाँ, ये पीए और पीबी वही राउल्ट वाला है। अच्छा, तो सर आपने जो पीए मुझे अभी बताया वो है वाई ए इंटू <clears throat> ये वाला कौन सा, पीटी, टोटल प्रेशर। पीए कौन सा है? ये वही पीए बेटा राउल्ट वाला। तो what is पीए की value? P naught A X A बराबर वाई ए पी टी। ये पीटी कौन सा है? ये वही पीए प्लस पीबी वाला पीटी है। पीटी पता होगा, X A P naught A पता होगा, वाई ए आ जाएगा। वाई ए आ गया तो आपको पता है कि मोल फ्रैक्शन का सम हमेशा वन होता है, तो Y A plus Y B की वैल्यू वन हो जाएगी। अगर वाई ए आ चुका है तो what is Y B? One minus Y A, या वाई बी निकाल के वाई ए निकाल लीजिए, कैसे भी कर लीजिए। तो समझना थोड़ा ज्यादा है, रट्टा कम मारना है और इन फॉर्मूले को याद कर लेना है। फॉर्मूले याद करने इंपॉर्टेंट है, लेकिन कहाँ से आए वो थोड़ा सा जानना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। सीधा सवाल exam में आता है कि वाई ए वाई बी बताइए, exam में सवाल हो जाएगा आपसे। डन। चलिए, तो this was regarding Raoult's. अब बात करते हैं लास्ट प्रॉपर्टी की, that is colligative properties. That is colligative properties की बात करेंगे, सॉलिड्स की बात करेंगे। किसी सॉलिड को लिक्विड में डाल दीजिए, लिक्विड में डिसॉल्व कर दीजिए तो क्या बनने वाला है। आपने पहले गैस को डिसॉल्व किया लिक्विड के अंदर, हेनरीज लॉ। लिक्विड को डाल लिक्विड के अंदर, राउल्ट्स लॉ। अब सॉलिड डालोगे लिक्विड के अंदर, solid in liquid is colligative properties. अब sir what is colligative properties? ऐसी प्रॉपर्टीज जो डिपेंड करती है अमाउंट पे, नंबर पे, किस पे? अमाउंट पे, नंबर पे या मास पे।
नेचर कैसा है डिपेंड नहीं करती। केसीएल है कि एनएसीएल है मुझे मतलब नहीं है, अमाउंट कितना है ये बताइए। यानी कि नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट पे डिपेंड नहीं करती, नेचर ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड नहीं करती, डिपेंड करती है उसके अमाउंट पे, उसके मोल्स पे या उसके मास पे। So they are called as colligative properties. और हमारे सिलेबस में बेटा चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं, उनको हमें डील करना है। पहले कौन से अपने पास? First is RLVP, relative lowering in vapour pressure. Second अपने पास बेटा elevation in boiling point, delta TB. Third है बेटा अपने पास डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। आपको नहीं जाना डिप्रेशन में, फ्रीजिंग पॉइंट जाएगा। ऑस्मोटिक प्रेशर अपने पास, ऑस्मोटिक प्रेशर सिंबल रहेगा पाई। तो ये चार कॉलिगेटिव हैं जो हमारे सिलेबस के अंदर गिवन है। बस इन चार के फॉर्मूले भी याद हो जाएंगे आपको, exam में काम बन जाएगा। इनके फॉर्मूले और एक आध एक्स्ट्रा बातें जो बताऊंगा बस, और चिपका देंगे, वेंट ऑफ का तड़का लगा देंगे इसके अंदर, वेंट ऑफ का तड़का लगा देंगे तो सवाल तैयार हो जाएगा exam का आपका। आइए तो फटाफट से इनके फॉर्मूले एक बार देख लेते हैं। <coughs> बात करते हैं आरएलवीपी के बारे में, relative lowering in vapour pressure. तो <clears throat> concept ये है बेटा, कंसेप्ट ये आ रहा है एक्चुअली, यहां देखिए आप ध्यान से, कंसेप्ट बेटा ये आ रहा है अपने पास। ये मान लो कि बीकर है, सर आप आज बीकर बहुत बना रहे हैं, तो बेटा बीकर तो बनाएंगे ही ना यार, बिना बीकर कैसे काम चलेगा, बिना बीकर जश्न कैसे बनाओगे आप, ये सुनो। तो बीकर तो जरूरी है बेटा, बीकर आपने ले लिया, चलो बीकर भर दिया आपने, लिक्विड भर दिया आपने, मान लो आपने पानी भर दिया, मान लो आपने पानी भर दिया, भर दिया सर, सर पानी येलो कलर का होता है? नहीं, येलो कलर का नहीं होता पानी, लेकिन भरने के लिए बता रहा हूं बेटा, ठीक है। अच्छा सर चलो, और आपने इसमें भर दिया कोई भी सॉलिड, तो सॉलिड है किसमें, लिक्विड में। क्या बनेगी, कॉलिगेटिव की बात करेंगे, सोल्यूशन तैयार हो चुका है अपने पास, कर दिया आपने। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज कहती हैं ये प्योर लिक्विड था, इसका कुछ वेपर प्रेशर आ रहा होगा। हाँ सर, पी नोट आएगा, हम पढ़ते हुए आए अभी तक, अच्छी बात है। तो मुझे बताओ सॉल्वेंट का, प्योर सॉल्वेंट का कितना प्रेशर है? पी नोट है सर, याद है मुझे। अब डाल दिया उसके अंदर आपने चीनी डाल दी, चीनी डाल दी, नमक डाल दिया, खुद को डाल दिया, कोई भी सॉलिड ऐड कर दीजिए इसके अंदर, ठीक है सर। अब कुछ भी ऐड कर दिया आपने, क्या होगा, उसके मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे, या सुनो, उस सॉलिड के मॉलिक्यूल्स बीच में आ जाएंगे, बोलो बेटा ये सुनो। आप सॉलिड के मॉलिक्यूल्स वो तो उड़ेंगे नहीं, because it is solid, it is non volatile, उसके वेपर्स बनेंगे नहीं।
पानी जो उड़ रहा था, वेपर बना रहा था, उसका भी कम हो जाएगा मामला। क्यों सर? बिकॉज सरफेस पे कुछ सॉलिड के मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे तो पानी के मॉलिक्यूल्स ऊपर जाके रुक जाएंगे, टक, टकरा के वापस आ जाएंगे, उनके पास ऊपर स्पेस नहीं बचेगा आराम से एस्केप करने का, बिकॉज सोल्यूशन के अंदर सॉलिड के पार्टिकल्स भी आ चुके हैं, उनको रोक रहे हैं, खुद तो जान ही रहे हैं, ऊपर से प्योर सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स को, वाटर के मॉलिक्यूल्स को भी स्टॉप कर रहे हैं। अच्छा, अब सोल्यूशन के अंदर बहुत ही कम मॉलिक्यूल्स एस्केप कर पाएंगे सॉल्वेंट के। अच्छा, तो मुझे बताओ इस सोल्यूशन का प्रेशर कम होगा या ज्यादा होगा पहले के मुकाबले? सर पहले तो प्योर पानी था, मजा आ रहा था, प्रेशर ज्यादा था, पी नोट था, अब सोल्यूशन में सर प्रेशर कम हो जाए, कम मतलब लोवरिंग हो जाएगी sir, lowering in vapour pressure. क्या बोला मैंने? Lowering in vapour pressure. Done है। आइए, उम्मीद आप समझ गए होंगे। तो फॉर्मूला क्या बनेगा? बस फॉर्मूला तैयार, ये लीजिए आप formula, P naught minus P S divide by P naught equal to X B. What is X B? Mole fraction of solute, mole fraction of solute. So what is X B बेटा? मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट, जो भी आपने सॉलिड ऐड किया है ना उसका फ्रैक्शन, जो भी आपने सॉलिड ऐड किया है उसका, उस सल्यूट का मोल फ्रैक्शन अपने पास है, ठीक है। What is P naught? Pure का pressure. What is P S? Solution का प्रेशर कम हो गया sir. P naught minus P S by P naught, relative lowering हो जाएगी सर ये तो। अच्छा, एक्सपेंड करें फॉर्मूले को, जी sir, P naught minus P S, ये क्या है? लोवरिंग है, डिवाइड कर दो पी नोट से, क्या हो जाएगा? रिलेटिव लोवरिंग हो जाएगी sir. What is X B? B के मोल्स कितने हैं? बी माने सल्यूट, डिवाइड बाय बी के मोल्स कितने हैं प्लस डिवाइड बाय ए के मोल्स कितने हैं। मैं ए को यहां पे मान रहा हूं सॉल्वेंट और बी को मैं मान रहा हूं सल्यूट, वो आपकी इच्छा, कुछ बोल लीजिए, ठीक है बेटा। चलिए, तो मैंने क्या बोला, मैं ए को मान रहा हूं यहाँ पे सॉल्वेंट, वो तो इच्छा आपकी है बेटा, और बी को आप मान लीजिए सल्यूट है, तो इस सल्यूट का मोल फ्रैक्शन अपने पास आ जाएगा, चेक कर लीजिए, देख लीजिए, as it is formula exam में चिपका दीजिएगा, ये वैल्यूज आप निकाल लोगे, exam में गिवन होती हैं, आ जाएगा आंसर, कर लोगे यस और नो बताइए। तो ये आपके पास पहला फॉर्मूला है किसका, relative lowering in vapour pressure का, जो आपको याद होना चाहिए कम से कम, देख लीजिए इतना तो याद हो कम से कम एक फॉर्मूला। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, नेक्स्ट प्रॉपर्टी अपने पास आएगी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट कि भाई व्हाट इज बॉइलिंग पॉइंट, उसका एलिवेशन कैसे करवा रहे हो आप। Boiling point is not colligative, उसका elevation is colligative. Boiling point is not colligative, उसका एलिवेशन इज कॉलिगेटिव। एलिवेशन मतलब इंक्रीज हो जाना, चेंज इंक्रीज, चेंज पॉजिटिव आना। अच्छा, increment in boiling point is colligative, boiling point itself is not colligative. समझ गए? पहला सवाल ये बन जाता है। अब मुझे बताओ, तुमने अभी तमाशा करके बताया मुझे कि साहब प्रेशर कम हो जाएगा, सोल्यूशन का प्रेशर कम हो जाएगा सर, तो मुझे बताओ सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा नहीं हो जाएगा? हाँ सर, बिकॉज अगर प्रेशर कम हो जाएगा तो बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो जाता है, टॉपिक वन वेपर प्रेशर से खत्म क्वेश्चन। तो सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट सॉल्वेंट के मुकाबले ज्यादा हो जाएगा, तो चेंज बढ़ के आएगा, एलिवेट हो जाएगा। प्योर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है सौ डिग्री सेल्सियस, उसमें डाल दो नमक, डाल दो चीनी, बन गया सोल्यूशन। आप डाल चुके हो, सपोज आप डाल दो, उसमें नमक डाल दिया, नमक या चीनी कुछ मान लीजिए आप, एनी सॉलिड मान लीजिए आप, एनी सॉलिड डाल दिया सर, अच्छी बात है, गर्म करो। प्योर वाटर क्या था, सौ डिग्री पे वन एटीएम आ चुका था प्रेशर। अब उस सोल्यूशन का जिसमें चीनी या नमक कुछ भी डाला हुआ आपने, उसको, उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होगा? सौ से ज्यादा होगा या कम होगा? सर सौ से ज्यादा होगा सर, बिकॉज प्रेशर कम है सर, तो हमें ज्यादा हीट करना पड़ेगा, ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट देनी पड़ेगी, तो एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ पांच, एक सौ बीस डिग्री तक जा सकता है उसका। तो सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट एलिवेट कर जाएगा, इन्फ्लेट कर जाएगा प्योर सॉल्वेंट के मुकाबले। That is called elevation in boiling point because pressure कम हो चुका था। यस नो? तो सारी बातें लिंक होती हैं एक दूसरे से। यहां देख लीजिए आप, <clears throat> तो क्या बोलेंगे, डेल्टा टीबी बराबर केबी इंटू एम, ये फॉर्मूला अपने पास है। व्हाट इज केबी? केबी को बोलते हैं बेटा जी, केबी को बोलते हैं मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। केबी को बोलते हैं मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। केबी को बोलते हैं बेटा मोलल एलिवेशन कांस्टेंट। अच्छा sir, what is M? M is molality, molality done. KB is molality done हो चुका है अपने पास। ग्राफ से समझते हैं इन बातों को ताकि आप चीजों को अच्छे से समझ पाए, और उसी ग्राफ में सारी बातें समझा दूंगा मैं एक बार में ही। कैसे सर? यहां देखिए आप, सब कुछ आपको नजर आ जाएगा, एक बार देख लीजिए आप ध्यान से, सब कुछ आपको एक बार में ही नजर आ जाएगा। देखिए आप, ठीक है। <clears throat> This is pressure, this is, uh, <clears throat> suppose temperature, this is temperature axis, मान लीजिए आप इस तरीके से। तो जो ग्राफ बनता है बेटा, जो NCERT में ग्राफ गिवन भी है वो देखते हैं, हम बनाते हैं उसको। अच्छा ये ग्राफ है, हाँ ये ग्राफ की बात कर रहे हैं अपने पास। इसको बोलते हैं फेज डायग्राम। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं फेज डायग्राम, जिसको अगर आपने नाम सुना है बहुत अच्छी बात है, नहीं सुना और अच्छी बात है, आपके काम का नहीं है, नाम काम का नहीं है, डायग्राम काम का है। वैसे ये मैंने बनाए हैं प्योर सॉल्वेंट का, प्योर वाटर का डायग्राम। अच्छा सर कैसे कैसे बताइए आप मुझे। ये आपके पास है सॉलिड, लिक्विड और ये वेपर। सॉलिड आइस, ये लिक्विड वाटर और ये वाटर वेपर। तीन फेज होते हैं, तीनों फेज दिखा दिया मैंने आपको, फेज डायग्राम। अच्छा, और ये बाउंड्री क्या है? लिक्विड से वेपर का ट्रांजिशन है, लिक्विड से सॉलिड का ट्रांजिशन है, इस प्रकार से, इस तरीके से, ठीक है। अब ये है प्योर सॉल्वेंट का, लेकिन अब बन चुका है सोल्यूशन, अब बन चुका है सोल्यूशन। तो सोल्यूशन का बताइए सर क्या होगा। ये देखिए सोल्यूशन का कुछ ऐसे आ जाएगा, सोल्यूशन का कुछ ऐसे आ जाएगा अपने, सोल्यूशन का कुछ ऐसे आ जाएगा अपने पास, ये देख लीजिए, सोल्यूशन का कुछ ऐसे आ जाएगा अपने पास, सोल्यूशन का कुछ ऐसे आ जाएगा अपने पास। ये सोल्यूशन का वेपर फेज डायग्राम अपने पास हो जाएगा। कैसे, यहां देखिए आप, मुझे बताओ प्योर वाटर का कितना बॉइलिंग पॉइंट है? सर प्योर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट रहेगा 100 डिग्री सेल्सियस एक एटीएम पे। तो ये लिक्विड से वेपर का फेज है, ये मान लीजिए, ये, ये आपका है, ये आपका है बेटा जी, क्या ये आपका है बेटा जी बॉइलिंग पॉइंट ऑफ, ये आपका प्रेशर कितना है, इस प्रेशर को मान लेते हैं 1 एटीएम, 1 एटीएम प्रेशर। और कितना बॉइलिंग पॉइंट है प्योर वाटर का? सर प्योर वाटर का बॉइलिंग पॉइंट है अपने पास 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस। अब मुझे बताओ उसी 1 एटीएम को अचीव करने के लिए what will be the now boiling point of solution? Sir solution का बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा सा बढ़ जाएगा सर, कैसे, ये देख लीजिए सर, सेम 1 एटीएम के लिए आपको ज्यादा हीट करना पड़ेगा, यहां देख लीजिए आप, that is TBS.
ये क्या है? टीबी नॉट। तो मुझे बताओ सौ से ज्यादा है कि नहीं? हाँ सर ज्यादा है। इसी गैप को बेटा जी आप बोलते हो, समझते हो डेल्टा टीबी, इसलिए बोला जाता है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, इसलिए बोला जाता है बेटा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। एक बार ध्यान से समझ लीजिए आप यहाँ तक। तो what is TB? TBS minus TB naught, इसलिए बढ़ता है बॉइलिंग पॉइंट आपका। अब यहाँ देखिए फ्रीजिंग पॉइंट की बात करते हैं। अब यहाँ देखिए फ्रीजिंग पॉइंट की बात भी कर सकते हैं आप चाहो तो। What is freezing point of water? Zero degree Celsius. What is freezing point of solution? Sir कुछ कम लग रहा है मुझे तो, कम मतलब डिप्रेस हो गया सर मैं तो, डिप्रेशन हो गया, डिप्रेशन। सोल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट चेंज क्या हो जाएगा? डेल्टा टीएफ, यानी कि प्योर वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस। उसमें कुछ ऐड कर दोगे तो फ्रीजिंग पॉइंट कम हो जाएगा, कम मतलब माइनस तीन माइनस चार हो जाएगा। तो चेंज क्या आएगा? नेगेटिव आएगा sir, depression in freezing point. Yes और नो? एक ग्राफ से आपने सारी बातें समझ ली हैं, अब हमें आगे बढ़ना चाहिए। अब हम चलते हैं, सारी बात करते हैं रिगार्डिंग फॉर्मूलाज। अब आप फटाफट से देख लीजिए बेटा कितने सारे फॉर्मूले अपने पास आ जाएंगे। आइए, डेल्टा टीबी बराबर क्या हो जाएगा? K B multiply by M. Similarly delta T F क्या हो जाएगा बेटा? के एफ मल्टीप्लाई बाय एम। बोलो यस और नो, चल जाएगा? यस और नो बताइए मुझे। सिमिलरली पाई बराबर क्या हो जाएगा सर? पाई बराबर हो जाएगा सी आर टी। और चौथा कौन सा था? P naught minus P S upon what? P naught बराबर क्या आ जाएगा? X B. ये चार कॉलिगेटिव हैं, आपको एज it is याद होनी चाहिए। कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे इनके ऊपर तो बात हो जाएगा अपने पास, ठीक है। तो ग्राफ से आप सारी बातों को समझा सकते हैं। और ये अपने पास ऑस्मोटिक प्रेशर है जिसके अंदर हम पढ़ते हैं ऑस्मोसिस के बारे में। डन। तो यहां तक अगर आपको आइडिया हो चुका है तो अभी हमें थोड़ा सा बेटा आगे बढ़ना चाहिए अगर आप अलाउ करते हैं तो। अभी हम बात करते हैं पहले तो वेंट हॉफ फैक्टर के बारे में कि what is van't Hoff factor, ठीक है। बात करें कि what is van't Hoff factor. तो बेटा कई बार इसको यूज करते हैं, इसको यूज करते हैं for those electrolyte, for those electrolyte which can dissociate और एसोसिएट। जो क्या करते हैं बेटा, डिसोशिएट करते हैं या एसोसिएट करते हैं।
या तो जुड़ेंगे या टूटेंगे, डिसोशिएट या एसोसिएट। मान लीजिए NaCl है तो Na plus बनेगा, Cl minus बनेगा, तो इसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ एटम्स कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे सर। पर हम तो NaCl को एक मान के चल रहे थे, यहाँ पे तो दो आयंस हैं, तो आपका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में कुछ चेंज आएगा। तो उस चेंज को इनकॉर्पोरेट करने के लिए वेंट हॉफ को डाला जाता है, और वेंट हॉफ फैक्टर का सिंबल बेटा क्या रहेगा, आई रहेगा। कैसे निकालेंगे, बस हो जाएगा, दो केस बन जाएंगे। केस वन किसका, डिसोसिएशन का, अगर आपका सल्यूट डिसोसिएट करेगा जिसमें <clears throat> आई की वैल्यू हमेशा वन से बड़ी आएगी। दूसरा case, case number two is of association, is of association. Association में क्या रहेगा आपका, हमेशा ही बेटा इसमें आई की वैल्यू लेस देन वन हो जाए, लेस देन वन हो जाए। I less than one association, I more than one dissociation. अपने पास फॉर्मूला क्या रहेगा सर, बस सिंपल फॉर्मूला आपको याद रख लेना है। आई बराबर one plus N, one plus N minus one alpha, और यहां आ जाएगा बेटा आई का formula one plus one by N minus one alpha. ये एन क्या है, नंबर ऑफ आयंस है जो टूटने के बाद बनेंगे, ये एन क्या है, नंबर ऑफ आयंस जो जुड़ेंगे आपस में। मतलब अगर exam में लिखा हुआ है डाइमर बनेगा, डाइमर मतलब एन बराबर टू हो जाएगा। अगर exam में लिखा हुआ जाए ट्राइमर बनेगा तो ट्राइमर मतलब एन बराबर थ्री हो जाएगा। तो ये लैंग्वेज आपका exam में नजर आ रही है सवाल के अंदर कि ये जुड़ के एसोसिएट होकर डाइमराइज कर रहे हैं, एन will be to, trimerize कर रहे हैं, एन will be three, put कर देंगे आ जाएगा। What is alpha? Alpha is degree of dissociation, कितना डिसोसिएट या कितना एसोसिएट हुआ है। तो इन फॉर्मूले, सिंपल फॉर्मूले से आप आई निकाल लेंगे, उस आई को यूज करके कॉलिगेटिव की फर्दर न्यू कैलकुलेशंस कर सकते हैं, करके देखते हैं। यहां तक क्लियर है एक बार मुझे बताइए, यस और नो। अगर है तो हम थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है भाई, बात करें आगे। चलिए यहां तक बात कर चुके हैं, अब कुछ इस पे सवाल देखते हैं, इस पे क्वेश्चन कैसे बनने वाले। यहां देखिए बेटा क्वेश्चन देखिए एक बार ध्यान से आप। Calculate degree of dissociation for CaCl2, इसका आई दिया हुआ है 2.5, तो डिसोशिएट हो रहे हैं, इसका आई 1 से बड़ा होना चाहिए, 1 से बड़ा है सर। फॉर्मूला क्या आएगा बेटा, I will be equal to 1 plus N minus 1 alpha. Alpha निकालना है सर हमको, तो कैसे करेंगे बेटा, पहले इसको आप डिसोशिएट कर लीजिए, CaCl2 है, टूटेगा, क्या बनेगा बेटा, calcium 2 positive plus 2Cl negative, यही बनेगा। तो मुझे बताओ कितने आयंस बन रहे हैं सर, एक कैल्शियम का आयन है, दो Cl के आयन है, तीन आयन है टोटल सर। तो what is number, what is number of ions, 3 sir, N will be 3। बस खत्म क्वेश्चन। 2.5 बराबर 1 plus 3 minus 1 that is 2 alpha, 1.5 to alpha. So what is alpha? Point seven five, point seven five देख लीजिए। परसेंटेज पूछेगा तो 75% हो जाएगा। कितना सिंपल सवाल exam में आएगा बताइए आप। अगला पार्ट देखें, अगला पार्ट देखिए बच्चों, यहां जाइए। For find I for calcium phosphate if DOD is hundred percentage. DOD 100 का मतलब होता है अल्फा 1 हो जाएगा, समझ गए? परसेंटेज अल्फा 100 है, अल्फा 1 हो जाएगा, कंप्लीट डिसोसिएशन हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। कैल्शियम फॉस्फेट है सर, कैल्शियम फॉस्फेट है, सबसे पहला काम होता है इसको डिसोसिएट करना। क्या बनेगा? 3 कैल्शियम के आयंस है सर, 3 आयंस कैल्शियम के हैं और 2 आयंस फॉस्फेट के हैं सर, 2 आयंस बेटा जी फॉस्फेट के हैं सर, 2 आयंस बेटा जी फॉस्फेट के अपने पास हो जाए। 3 कैल्शियम के आयंस है, 2 फॉस्फेट के आयंस। तो मुझे बताओ नंबर ऑफ आयंस कितने हो गए सर? नंबर ऑफ आयंस 3 और 2 5 हो जाएंगे। आई निकाल लेंगे सर, अल्फा 1 है सर, तो आई कितना आएगा? 1 प्लस 5 माइनस 1 4 अल्फा, क्योंकि अल्फा 1 है तो 1 प्लस 4 इक्वल टू 5 हो जाएगा। अगर आपका अल्फा 1 होता है, अगर आपका अल्फा 1 होता है तो जो एन होगा वही आपका आई हो जाएगा, तो उसका 5 आई आ रहा है। डन हो गया। अब इस आई को उन फॉर्मूले में जोड़ते हैं बेटा, इस आई को कॉलिगेटिव के साथ कैसे जोड़ेंगे, कैसे इनकॉर्पोरेट करेंगे ताकि सवाल के अंदर इनपुट कर सके। यहां देखिए बेटा, P naught minus P S upon P naught बराबर क्या था sir? Mole fraction of solute, solute plus solvent का फ्रैक्शन, यही था बेटा। तो जहां जहां आपका सल्यूट आएगा उसके आगे आई लगा दीजिएगा, खत्म बात। Because आपका सल्यूट ही डिसोशिएट कर रहा था, तो जहां जहां ये आएगा वहां आगे आई लगा दीजिएगा। सिमिलरली पाई बराबर क्या था सर? पाई बराबर था सी आर टी। बहुत आसान फॉर्मूला है, सिंपल फॉर्मूला याद होने चाहिए आपको, ज्यादा घुसोगे टाइम खराब हो जाएगा, सीधा फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको। पाई बराबर C R T, what is C? Molarity, आगे लगा दो आई, खत्म। थर्ड पे आइए, <clears throat> डेल्टा टीबी बराबर के बी इंटू एम मोलैलिटी, तो मास है मोल से आगे आई लगा दीजिए। सिमिलरली डेल्टा टी एफ बराबर आई के एफ मल्टीप्लाई बाय एम, देख लीजिए। ये चारों फॉर्मूले हैं जो आपको यूज करने हैं इस तरीके से। अब आप exam में यही फॉर्मूले यूज करेंगे हमेशा। अगर आई के बारे में कुछ बात नहीं हो रखी है तो आई को 1 मान के पुट कर दीजिएगा। हाँ, अगर सवाल आई के ऊपर आ रखा है, अल्फा के ऊपर आ रखा है, तो आई के साथ आपको सॉल्व करना होगा exam के अंदर। डन है? एक बार मुझे बता दीजिए यहां तक क्लियर है बेटा? डन? तुम तो क्या ही बताओगे, कम से कम देख लीजिएगा वीडियो को अच्छे तरीके से। आइए कुछ क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से। यस, कुछ क्वेश्चंस करते हैं फटाफट से और वीडियो को एंड करते हैं। ये सवाल बेटा आपका CUET exam में आया था। कुछ, कुछ क्वेश्चन CUET के हैं और कुछ क्वेश्चन आपके Board Exams के भी।
What type of intermolecular attraction force exists in the pair of methanol and acetone? Acetone क्या होता है? CH3 C double bond O CH3। Methanol क्या होता है? CH3OH। इन दोनों के बीच में कौन सी इंटरेक्शन काम कर रही होगी सर? सर इसका ऑक्सीजन है, हाँ है, इसके पास H है, मैंने कहा तो सर O है, H है, H है, O है, तो क्या करना है? H बॉन्डिंग कर दो ना सर। क्या करेंगे? H बॉन्डिंग कर देंगे सर, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर देंगे सर, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर देंगे सर। यस और नो। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है? डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन देख लीजिए अपने पास, dipole dipole interaction, hydrogen bonding, London forces, induced dipole dipole. Hydrogen bonding is a type of dipole dipole. अगर ये ऑप्शन ना दिया होता तो मैं इसको टिक मारता dipole dipole, because dipole dipole का एक टाइप एच बॉन्डिंग होता है, पर वो एक टाइप होता है, तो अगर वही दे रखा है तो हमें यही ऑप्शन टिक मारना पड़ेगा। समझ गए कितना बढ़िया क्वेश्चन था ये। डाइपोल डाइपोल के अंदर आता है एच बॉन्डिंग। अगर मुझे ये ऑप्शन दिया नहीं होता तो ऑप्शन ए टिक मारता, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन बोलेंगे इसको, लेकिन उसने बोल दिया एच बॉन्डिंग स्पेसिफिकली मेंशन कर दिया, उसको टिक मार देंगे, एच बॉन्डिंग हो जाएगी। डन। <clears throat> सेकंड क्वेश्चन 2021 CUET में आया था बेटा ये, एक बार चेक कर लीजिए इसको आप। Compare the freezing point NaCl, urea, potassium sulphate, aluminium chloride, इनका फ्रीजिंग पॉइंट कंपेयर कीजिए आप। इन सॉल्यूशंस का फ्रीजिंग पॉइंट कंपेयर करने को बोला गया आपसे। चेक कर लीजिए क्या ये डिसोशिएट करेंगे? यस। NaCl में बेटा आई की वैल्यू 2 आ जाएगी, यूरिया ना डिसोशिएट करता ना एसोसिएट करता, तो आई की वैल्यू 1 रहेगी। पोटेशियम सल्फेट में नंबर ऑफ आयंस 3 है तो इसमें आई की वैल्यू 3 हो जाएगी, बिकॉज अल्फा गिवन नहीं है, स्ट्रॉन्ग मानेंगे इसको। एल्यूमिनियम क्लोराइड में अल्फा नहीं गिवन है तो 3 क्लोराइड है, एक एल्यूमिनियम है, आई की वैल्यू 4 हो जाएगी। अगर अल्फा 1 होगा तो जो नंबर ऑफ आयंस आते हैं वही वेंट हॉफ फैक्टर आता है। अच्छी बात है सर ये तो। तो मुझे बताओ फ्रीजिंग पॉइंट कैसे निकालेंगे? तो यहाँ देखिए डेल्टा टी एफ बराबर क्या होता है बेटा, आई के एफ मल्टीप्लाई बाय, ये सुनो ये होता है अपने पास, अगर आई ज्यादा है तो डेल्टा टी एफ ज्यादा हो जाएगा, बिकॉज मुझे के एफ कांस्टेंट है वो तो एम मुझे पता नहीं है, सबका सेम मानेंगे, सेम सोल्यूशन बना रखा होगा आपका, मोलैलिटी विल बी सेम मान लीजिए आप। तो अगर आई ज्यादा है या कम है तो डेल्टा टी एफ ज्यादा कम हो जाएगा। डेल्टा टी एफ मतलब elevation in boiling, in freezing point, और elevation depression in freezing point. अगर डिप्रेशन ज्यादा है, अगर डिप्रेशन ज्यादा है तो फ्रीजिंग पॉइंट पे क्या फर्क पड़ेगा, निकाल लेते हैं। तो पहले मुझे बताओ इन चारों में किसका आई सबसे ज्यादा है? सर इसका आई हाईएस्ट है, किसका है? एल्यूमिनियम क्लोराइड का। तो एल्यूमिनियम क्लोराइड का बेटा डेल्टा टी एफ क्या हो जाएगा, हाईएस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाईएस्ट हो जाएगा।
Depression in freezing point highest हो जाएगा, बट हमसे पूछा है फ्रीजिंग पॉइंट, वो लोवेस्ट हो जाएगा, इट विल बी लोवेस्ट। अच्छा, तो फ्रीजिंग पॉइंट सोल्यूशन का लोवेस्ट हो जाएगा, लोवेस्ट। हमसे पूछा है फ्रीजिंग पॉइंट बताइए, ना कि डिप्रेशन बताइए। डिप्रेशन हाईएस्ट है तो freezing point will be least. हमसे पूछा है किसका फ्रीजिंग पॉइंट बताओ, कंपेयर कीजिए आप, ऐसे कंपेयर करना आपको। अगर ये हाईएस्ट है तो ये लोवेस्ट हो जाएगा, कर लोगे? डन। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, विच ऑफ द वाले बेटा, which is not equal to zero for ideal solution. Ideal में क्या जीरो नहीं होता है? अब तो ये तो कर दोगे यार, ये तो फर्जी क्वेश्चन है यार। डेल्टा एस मिक्सिंग क्या होता है बेटा? सर ये तो पॉजिटिव होती है। एंथैल्पी मिक्सिंग क्या होता है? जीरो होता है। वॉल्यूम जीरो होता है। तो कौन सा जीरो नहीं होता? एंट्रोपी। एंट्रोपी। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, सवाल कीजिए। Done. 3 moles A is mixed with 2 moles of B, find PA, PB, PT और आपका P naught A और P naught B दिया हुआ है। सवाल है राउल्ट लॉ का, तो मुझे बताइए what is PA? Sir PA आ जाएगा P naught A into X A. अच्छी बात है सर। सर मुझे बताइए एक्स ए कैसे निकालेंगे? तो उसके लिए मुझे मोल्स पता होने चाहिए, मोल्स पता होंगे तो रेशियो ले लूंगा, आ जाएगा। ए के मोल्स कितने हैं सर? ए के 3 मोल है, 3 moles of A and 2 moles of B, 3 3 plus 2, 3 by 5 moles. अगर एक्स से 3 बाय 5 है तो एक्स बी क्या हो जाएगा? 1 minus 3 by 5, that is 2 by 5। Yes sir, इतनी मैथ्स हमें भी आती है। हाँ तो निकाल ले भाई, निकाल ले। तो what is P A? P naught A. What is P naught A? 200 into X, X is 3 by 5 आ गया पी ए। हाँ sir. What is P B? Sir P naught B that is 100 multiply by X B. What is X B? 2 by 5 आ गया। हाँ sir. What is P T? P T तो sir P A plus P B हो जाएगा, P A plus P B हो जाएगा। ये रहा पी बी, ये रहा पी, ये रहा पी ए, ये रहा पी बी, ऐड कर दो, जिंदाबाद रहो, सवाल खत्म हो गया, सवाल खत्म हो गया। डन है? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। डन है तो देखिए ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन रहेगा, ध्यान से देखिएगा आप क्या अपने पास है। The VP of pure liquid A and B are 450 and 700 mmHg respectively. mmHg अपने पास, अच्छा ठीक है। <laughs> क्या गिवन है बेटा? सर प्योर मतलब पी नॉट ए और सर मुझे प्योर मतलब पी नॉट बी। 450 mmHg और 700 mmHg मुझे प्रेशर दिया हुआ है सर पी नॉट ए का, 400 mmHg, 700, 700 mmHg, 450, sorry 450।
450। मुझसे पूछा है find out composition of liquid mixture if total pressure is 600। PT मुझे पता है सर, पीटी मुझे पता है 600 हो जाएगा। तो मुझसे पूछा है एक्स से एक्सबी की वैल्यू क्या हो सकती है। सिंपल राउल्ट लॉ का सवाल है, ऐसे ही कर दोगे, फिर भी एक बार तमाशा कर लो करने का। पीटी क्या हो जाएगा और करके जाएगा भाई exam में, कहीं ऐसे निकल लो, खिलाड़ी मत बनना, पहले बता रहा हूं। लेक्चर देख लीजिएगा, नोट्स डाल करके पढ़ लीजिएगा भाई साहब, ठीक है, भला हो जाएगा। अरे बोल भाई, कर लोगे ना। What is P A? P naught A X A. What is P B? P naught B X B. What is P T? छह सौ, छह सौ, छह सौ <clears throat> हो जाएगा। अब मुझे क्या क्या पता सर? मुझे एक्स से भी नहीं पता, एक्स बी भी नहीं पता, मुझे पता है तेरे को कहां पता है सर, देखते हैं अभी। What is P naught A? 450 X A. What is P naught B? 700 X B क्या होता है? 1 माइनस एक्स ए। अच्छा, इस पूरे इक्वेशन में बस एक्स ए मुझे नहीं पता, पता कर लूंगा सर वो तो मैं सॉल्व करके, और जब एक्स ए आ गया तो एक्स बी भी आ जाएगा, क्वेश्चन खत्म हो चुका है। ये था आपका सॉल्यूशंस एंड कॉलिगेटिव का one shot revision video for your, uh, board exams and CUET exams. कुछ नहीं करना, सिंपली इस लेक्चर को देख लीजिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। नोट्स पड़े हुए हैं, चाहो तो देख लीजिएगा उसको भी। समय कम रहे, हटाओ नोट्स को, लेक्चर देखिए, मस्त रहिए और मस्त पेपर दे के आइए। Thank you, all the best.